स्टूडेंट्स, टाइम डायलेशन और लेंथ कॉन्ट्रैक्शन की हम लोग एक एग्जांपल को देखेंगे और उससे हम लोग प्रूव करेंगे कि कैसे टाइम डायलेशन और लेंथ कॉन्ट्रैक्शन जो है वो अफेक्ट करती है। हम लोग देखते हैं स्टूडेंट, एक स्पेसशिप जो है वो ट्रैवल कर रही है एक स्टार की तरफ जिसकी स्पीड है half of speed of light. हम लोग फर्ज करते हैं कि उसको जो है आठ साल यानी कि एट इयर्स चाहिए हैं उस स्टार तक पहुंचने के लिए। From the point of view of the observer on the earth, एक ऑब्जर्वर अर्थ के ऊपर खड़े होकर जो कि एक अलहदा रेफरेंस फ्रेम है वहां से ऑब्जर्व कर रहा है उस स्पेसशिप को जो कि एक स्टार तक पहुंचने के लिए आठ साल लगा रहा है। अगर हम लोग देखते हैं students earth point of view से, तो वहां पर जो क्लॉक्स हैं स्टूडेंट्स वो बहुत ही स्लो मूव कर रही हैं। अगर हम लोग देखेंगे कि हमारे पास जो स्पेसशिप है स्टूडेंट्स वो क्या कर रहा है, वो एट इयर्स में पहुंच रहा है। तो जो क्लॉक्स हैं अर्थ के ऊपर वो टाइम दिखा रही हैं एट इयर्स का। और अगर हम लोग यहाँ पर टाइम डायलेशन की बात करें तो टाइम जो है वो स्पेसशिप के अंदर, जो कि स्पेसशिप के अंदर ऑब्जर्वर मौजूद है या कोई एस्ट्रोनॉट मौजूद है, उसके हिसाब से स्टार तक पहुंचने के लिए उसको सात साल का टाइम लगेगा। तो यही है हमारे पास स्टूडेंट्स टाइम डायलेशन, यानी कि यहाँ पर जो टाइम है वो कम लग रहा है as compare to the other inertial frame, यानी कि अर्थ के ऊपर जो ऑब्जर्वर ऑब्जर्व कर रहा है टाइम को वहां पर आठ साल लग रहे हैं और जो ऑब्जर्वर बैठा हुआ है उस स्पेसशिप के अंदर उसके हिसाब से स्टार तक पहुंचने के लिए सात साल लग रहे हैं। तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं स्टूडेंट्स स्पीड ऑफ लाइट से जब ऑब्जेक्ट मूव करते हैं तो वहां पर जो टाइम है वो कम हो जाता है। यही है हमारे पास Applications of length contraction और टाइम डायलेशन, जो कि स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी का एक हिस्सा है। Thank you.